चलो ठीक है, अब एक बार के लिए वापस आ जाओ। Hi friends and everyone, let's start our new chapter that is interpretation of statutes. ये चैप्टर बहुत महत्वपूर्ण है, बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्वेश्चन आने का चांस इसमें बहुत ज्यादा है। अच्छा देखिए, चैप्टर को मैंने इंटरेस्टिंग और महत्वपूर्ण दोनों वर्ड साथ में क्यों यूज कर दिए। आप जब बोलते हो interpretation of statutes, बात समझना, interpretation of statutes का मतलब क्या होता है। आप सोच के देखना, आपके लॉ का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये interpretation of statutes. Interpretation of statutes आपका सबसे इंपॉर्टेंट बात बनती है। समझिएगा कैसे, जब आप कहते हो interpretation of statute, इसका मतलब क्या है? पहली बात, स्टैट्यूट वर्ड हमारे लॉ में कहीं है ही नहीं। स्टैट्यूट वर्ड कहीं पे भी अपन ने बताया नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अपन ने क्लियरली लिखा है that we do not recognise it word statute. जहां पे भी आप ये वर्ड स्टैट्यूट पढ़ो ना तो उसको लॉ समझ लेना। तो प्रैक्टिकली आपके इस चैप्टर का नाम interpretation of statutes नहीं होना चाहिए, interpretation of law. सो अब बात समझो यार, आप लोग रोज मल्हार के जीवन में कितनी बार ऐसा होता है जब आपके सामने एक सिचुएशन आती है जब आप कंफ्यूज से हो जाते हो, जब आप कंफ्यूज से हो जाते हो कि अपने को क्या करना है। I give you an example, a very simple example. मेरे पापा मेरे को बोले कि बेटा सुन, पैसे कमाते हो थोड़े बहुत, एफडी करा ले। मैं कहा पापा एफडी एफडी से कुछ नहीं होता, आपने पैसे सेव करने चाहिए। पापा ने कहा ठीक है चलो, अब हम होते ही कौन है, जैसा तुम्हें सही लगे। वेट, यहाँ पे ना बड़ा बहुत बड़ा इंटरप्रिटेशन का सवाल आ गया है। ये एक बहुत गजब तरीके की बात हुई है, उनके अंदर बागबान मूवी चालू हो गई है कि औलाद किसी काम की है नहीं। मैंने इंटरप्रेट किया सिचुएशन में, कहा ठीक है पापा करवा लूंगा, गुस्सा मत करो। उन्होंने किया था गुस्सा नहीं, पर अपन ने इंटरप्रेट कर लिया, हमें समझ में आ गया। सही बात है। मैंने मेरी गर्लफ्रेंड से पूछा कि यार मैं इस रात को पार्टी में जाना चाह रहा हूं, दो तीन बजे तक आ जाऊंगा और साथ में सिर्फ कुछ ही लड़कियां हैं। उसने कहा देखो मैं तुम्हें कभी रोकती तो नहीं हूं, जैसा तुम्हें सही लगे वैसा कर लेना। इंटरप्रिटेशन की बात आ चुकी है। कभी कभार है ना, आपके सामने एक क्लियर लाइन है पर उस क्लियर लाइन से मतलब नहीं निकलता, और आपके सामने एक सवाल उठता है कि आपने इंटरप्रेट करना है इस चीज को कि जो बंदा इस लाइन को कह रहा है वो असल में कहना चाह क्या रहा है। इसको आप कहते हो interpretation of statutes. पक्की बात है। अब आप समझिए, जब आप एक लॉ को रीड करते हैं ना तो आपके सामने हर बार लॉ के अंदर बहुत सारी चीजें आती है जिसमें अपन कंफ्यूज से हो जाते हैं कि भाई लेजिस्लेचर क्या कहना चाह रहा था। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर मैं आपके सामने आज एक बात कहता हूं कि भाई लेजिस्लेचर ने कहा है कि एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स नहीं है, सही बात है ना, मतलब वेजिटेबल्स वेजिटेबल्स पे टैक्स नहीं लगेगा।
कोकोनट पे टैक्स लगाओगे कि नहीं? आपके सामने सवाल। आपने कहा सर नॉर्मल मीनिंग देखे तो वेजिटेबल ही है कोकोनट, ऐसा वो उगाते ही हैं, प्रकट थोड़ी होता है वो, तो इस पे भी टैक्स नहीं लगाएंगे। हमने कहा नींबू मिर्ची अदरक टैक्स लगाओगे कि नहीं? आपने कहा सर ये भी वेजिटेबल ही है, मतलब नहीं खाएंगे तो फिर उगाते ही हैं इसको, टैक्स तो नहीं लगाएंगे हम। तो अब जो कोकोनट वाला है ना, ये जेन्युइन केस है, कोकोनट के ऊपर टैक्स लगता है, कोकोनट के ऊपर टैक्स लगता है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि भाई एक बात समझो, कोकोनट तुम रास्ते चलते खाते हो, खाने की चीज है तुम्हारे? नहीं। या फिर ऐसा है कि आपके रोज के फूड में एक एडिबल एलिमेंट है? हमने कहा नहीं। इसने कहा तो कोकोनट को तुम for the purpose of taxation vegetable की तरह ट्रीट नहीं करोगे। आप कोकोनट को फॉर द पर्पस, ये मद्रास का है जिसका जजमेंट गया था आगे सुप्रीम कोर्ट, और उसने बोला कोकोनट को for the purpose of this आप वेजिटेबल ट्रीट नहीं करोगे, बाकी आप उसको वेजिटेबल बोलो क्योंकि जनरल बात है, आप कहते हो कि वेजिटेबल है। अच्छा फिर नेक्स्ट सवाल उठा, नींबू मिर्ची अदरक, इसको वेजिटेबल बोलना है कि नहीं? अब यहां पे हमने बोला कि जब तुम कोकोनट को वेजिटेबल नहीं बोल रहे तो नींबू मिर्ची अदरक कौन सा हर चीज में डालते हो, क्या रास्ते चलते खाते हैं क्या? नहीं है vegetable. To which supreme court में गए, हमने कहा सुप्रीम कोर्ट ने कहा एक बात समझो, कोकोनट के टाइम पे हमारा इंटरप्रिटेशन क्या कह रहा था कि आप कोकोनट को आप ऐसे नहीं बोल सकते कि वेजिटेबल है, और मैंने एग्रीकल्चर इनकम एग्जेम्प्ट नहीं बोली, मैंने कहा वेजिटेबल्स के ऊपर टैक्स नहीं है। तो जिसमें अपन ने बोला कि कोकोनट को for the purpose of taxation vegetable treat नहीं करना है, बाकी तुम करो वेजिटेबल ट्रीट, कोई दिक्कत नहीं है। और जेन्युइनली अगर आप सर्च करेंगे तो कोकोनट को वेजिटेबल ट्रीट नहीं किया जाता है। क्या कोकोनट तुम तुम्हारे घर में उगा सकते हो? नहीं ना। नींबू मिर्ची अदरक अपन होम फार्मिंग भी कर सकते हैं। क्या आप रोजमर्रा के खाने में नींबू मिर्ची अदरक यूज करते हैं? सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई ये लोग करते हैं यूज, आप नींबू मिर्ची अदरक की जब आप बात करते हो ये जेन्युइनली से करते हैं। So for the purpose of interpretation नींबू मिर्ची अदरक को तुम रिकॉग्नाइज करो एज वेजिटेबल, क्यों? क्योंकि ये होम ग्रोन भी हो सकती है और घर के डेली यूसेज में भी आती है। बट ऑन द कॉन्ट्री जब आप कोकोनट की बात करते हो उसको आप डेली यूजेस में नहीं लेते हो, वो आपके खाने का एक एसेंशियल पार्ट नहीं है, हेंस उसे for my purpose vegetable recognise मत करना। यहां तक की कहानी एकदम क्लियर है। अभी देखो अपन लोगों ने पहले क्या बोला था दैट वेजिटेबल्स के ऊपर यहां पे अपने को स्टेट टैक्स नहीं लगाना है। हमने पहले बोला था कि वेजिटेबल में स्टेट टैक्स नहीं लगते। हाउएवर वेजिटेबल से अपने किसको बाहर निकाल दिया? कोकोनट को। ये वेजिटेबल से कोकोनट को बाहर निकालना क्या है दोस्तों? इंटरप्रिटेशन ऑफ द स्टैट्यूट. उसने कहा लेजिस्लेचर का इंटेंशन समझो, लेजिस्लेचर का इंटेंशन समझो कि जो नॉर्मल फार्मिंग करके लोग खाने पीने की चीजें लेके आते हैं ना घर के अंदर, हम उसको सस्ता करना चाहते थे, हम उसको एग्जेम्प्ट करना चाहते थे। कोकोनट लोग नॉर्मल फार्मिंग करके घर पे नहीं लेके आते हैं for the purpose of eating, कोकोनट इज समथिंग जो आप कभी कभार घर के अंदर लाओगे, आप इसको वेजिटेबल ट्रीट नहीं करोगे। अभी उसने कहा कि सर पर बहुत सारे मेजर जगहों पे तो इसकी सबसे बड़ी फार्मिंग है। मतलब question comes down here, should we treat it under the state laws as vegetable और not? To which the Supreme Court said कि इसको वेजिटेबल ट्रीट मत करो, ये वेजिटेबल की डेफिनेशन में नहीं आएगा। अगर एग्रीकल्चर इनकम की बात करोगे ना उसमें आप उसको ले लेना, पर ये वेजिटेबल की डेफिनेशन से एक्सक्लूड कर दिया गया, जबकि नींबू मिर्ची अदरक को अपन ने क्या कर दिया, वेजिटेबल की डेफिनेशन में लेके आया। तो ऐसे ही जो मैंने अभी एक बात बोली, इसको अपन बोलते हैं इंटरप्रिटेशंस। इस चैप्टर के अंदर अपन इंटरप्रिटेशंस के अलग अलग रूल्स पढ़ने वाले हैं, जैसे कि लिटरल मीनिंग ऑफ इंटरप्रिटेशन, जहां आप डिक्शनरी मीनिंग से जाते हो, भाई ये लिखा है, इसका डिक्शनरी मीनिंग ये है, यही कंस्ट्रूड करना है, मतलब स्ट्रिक्ट इंटरप्रिटेशन। अपन लिबरल इंटरप्रिटेशन भी करेंगे, आप लोग कंस्ट्रक्टिव इंटरप्रिटेशन भी करोगे। अच्छा बात समझना, इधर एक और इंटरप्रिटेशन आएगा एडजुस्टम जेनरिस। ये ना सबसे लोगों ने ना इसको बहुत कंफ्यूज कर रखा है एडजुस्टम जेनरिस को। इसका मतलब क्या होता है एडजुस्टम जेनरिस का? जेनरिस का ये क्या कह रहा है कि कभी भी कुछ है ना, एक सीरीज चल रही है तो आपका इंटरप्रिटेशन उस सीरीज में ही चलता है। कैसे? अगर मैं आपके सामने बोल दूं एक तीन पांच सात, आगे क्या बोलोगे? नौ। आठ क्यों नहीं बोला? ऑटोमेटिकली ना आपने सीरीज बना दी ट्रांजैक्शन चलने की। मैंने बोला साइकिल, आप अपने आप उसके आगे क्या जोड़ने की कोशिश करोगे? बाइक और कार, कार के साथ ट्रक। कोई प्लेन बोलेगा क्या? नहीं। फर्क क्या पड़ रहा है? आपने कहा भाई समझ, तू साइकिल, बस, ट्रेन, ये सब जो बातें कर रहे हैं ना, ये सब रोड है, सब बाय रोड चल रही है, तो हमने उन सब ट्रांजैक्शंस को एक अंदर ले लिया। हाउएवर जब तू प्लेन की बात कर रहा है, ये ऑन रोड नहीं होता, ये एयर ट्रांसपोर्ट है, ये बिल्कुल अलग चीज हो गई। तो अगर आज मैं आपके सामने लिखूं the motor vehicle act applies to all the vehicles such as bikes, cycle, cars etcetera, तो तुम इस एटसेट्रा का मतलब क्या समझोगे? सर ट्रक पे भी लगेगा, ऑटो पे भी लगेगा। मतलब क्या हो रहा है? मैंने आपके सामने सिर्फ एक सीरीज फॉर्म करी, उस सीरीज के अंदर तुम इंटरप्रिटेशन करने लगे कि और क्या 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 अंदर आएगा। मोटर व्हीकल एक्ट प्लेन पे लगाओगे? नहीं लगाओगे। मोटर व्हीकल एक्ट प्लेन पे नहीं लगेगा। क्यों? आपने कहा सर अब बात समझो, जो चीजें सीरीज में फॉर्म कर रही है ना उनको सबको साथ में लेना है। एटसेट्रा का मतलब है जो इसी के जैसी चीज हो ना उसको साथ में लेना है। बेटा इसको बोलते हैं एडजस्टम जेनरिस। तो ऐसे मल्टीपल इंटरप्रिटेशंस हैं जो अपन interpretation of statutes के अंदर पढ़ने वाले हैं। So very interesting chapter, very important for the perspective. इधर आपको समझ में आएगा जो मैं आपके सामने मल्टीपल बोलता हूं ना कि बेटा मे लिखा हुआ है, बेटा शैल लिखा हुआ है, शैल का मतलब ऐसे लो, मे का मतलब ऐसा लो, हर एक छोटी छोटी चीज का इंटरप्रिटेशन आपको यहां सीखने को मिलेगा interpretation of statutes के अंदर। Well versed with the topic of the of this topic कि what do you mean by interpretation, आपने समझना है। अब बात समझो, आज आप खड़े हो, आज आपके सामने कितने सारे एक्ट हैं, सोच के देखना। आज आप मोस्ट ऑफ द लॉज ऐसे पढ़ रहे हो जिस लॉ को लिखने वाला लेजिस्लेचर कब का मर चुका है।
आप सीआरपीसी में चले जाओ, आप सीपीसी में चले जाओ, आप कहीं भी चले जाओ, इंटरप्रिटेशन समझो। Okay, let me give you one more example. इस इंटरप्रिटेशन को आप करोगे इंटरप्रेट, मैं नहीं कर रहा। मैं आपके सामने एक लाइन लिख रहा हूं और उसके बाद एक बंदे ने हरकत की है, आप मुझे बताना कि क्या करूं। Cell phones are prohibited in the class. Cell phones are prohibited in the class. Sure ना, कोई दिक्कत? एक बंदा वॉकी टॉकी लेके आया है और आराम से बातें कर रहा है बगल वाली क्लास की लड़कियों से। सेलफोन नहीं लाया है, वॉकी टॉकी लाया है। आप मेरे को इतना बोलो, उसको क्या करें, मार दिया जाए कि छोड़ दिया जाए? मार कैसे दिया जाए? क्यों भाई? आपने कहा यार सर सेलफोन ना लाने का रीजन क्या था? आप इंटरप्रेट करो, जिसने ये लॉ लिखा था ना वो पर्पसफुली कह रहा था कि आप डिस्ट्रैक्ट ना हो, आपका कम्युनिकेशन ना हो किसी और से, आप lecture में ध्यान दे पाओ। अभी तुम लोगों ने क्या किया, इंटरप्रिटेशन किया एक लॉ का। ऐसा लिखा भी नहीं था कि वॉकी टॉकी मत लाना, पर फिर भी तुमने उसको पनिश कर दिया, जबकि वो सिर्फ वॉकी टॉकी लाया था, फोन नहीं लाया था। This is what is वो call as interpretation of statute. हम इतना स्ट्रिक्ट इंटरप्रिटेशन नहीं ला सकते। आप लोगों ने क्या किया, आप लोगों ने मेरे इंटेंशन को देखना चाहा इस लाइन के पीछे। आपने कहा बात समझ, लाइन को मत पकड़, आप बाय वर्ड्स इतना परफेक्टली कोई भी स्टेट्यूट लिख ही नहीं सकते। हर कोई अपनी इंटेंशन लिखता है, हर कोई अपनी इंटेंशन लिखता है, और इसीलिए तो हमने जज बनाए, इसीलिए तो हमने लॉयर्स बनाए जो इसी इंटरप्रिटेशन को आपके सामने लेके आए कि भाई क्या इंटेंशन था उस टाइम के लेजिस्लेचर का जब वो ये लॉ लिख रहा था, और पनिशमेंट हम उसके इंटेंशन के हिसाब से डिसाइड करते हैं। ये लॉ लाया क्यों गया था ये देखना चाहता है। यहां तक एकदम ठीक है। अब इधर ही इससे थोड़ा सा आगे बढ़ूं, आपके सामने एक और लाइन लिखता हूं। On Wednesday, on Wednesday you can wear complete blue. इसका मतलब क्या है? मतलब वेंसडे के दिन आपने कंप्लीट ब्लू बन के आना है एकदम। स्ट्रिक्ट मीनिंग निकाल सकते हो, कोई इंटेंशन इंटरप्रिटेशन की जरूरत नहीं, बड़ा केपेबल है अपने मीनिंग खुद ही डिफाइन करने के लिए। इंटरप्रिटेशन इधर लगता ही नहीं है, जरूरत ही नहीं है। कोई वेगनेस है, कोई कंफ्यूजन है, तो नेक्स्ट चीज इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट बीच में कब आता है? जब आपके सामने एक वेगनेस क्रिएट हो, जब आपके सामने एक कंफ्यूजन क्रिएट हो, इज द टाइम जब अपन बोलते हैं हमने इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट करने की जरूरत है। बात समझ आई? यहां तो बड़ा क्लियर था ना दैट आपने वेंसडे के दिन कंप्लीट ब्लू कपड़े पहन के आने, topic comes to an end. Sure. अब इससे नेक्स्ट चीज समझना, अगर मैं यहीं पे एक लाइन ऐड कर दूं कि मैंने आपको कहा कि वेंसडे के दिन कंप्लीट ब्लू पहन के आना और सॉरी अब है ना मैं थोड़ा सा ऐसे करता हूं, और व्हाइट पहन के आना और ब्लैक पहन के आना। अब इसका मतलब क्या है बताओ? मैं आपको दो ऑप्शंस दे रहा हूं सर, पूरा कंप्लीट ब्लू पहन के आना आप ये कहना चाह रहे हो, या फिर पूरा कंप्लीट व्हाइट पहन के आना आप ये कहना चाह रहे हो, या फिर पूरा कंप्लीट ब्लैक पहन के आना ये कहना चाह रहे हो, या फिर सर आप ये कहना चाह रहे हो कि ब्लू व्हाइट और ब्लैक इनका मिला के कॉम्बिनेशन पहन के आ जाना, ये भी अलाउड है क्योंकि तीनों रंग परमिट किए हैं। इफ यू सी, आप सबके दिमाग में ना एक कंफ्यूजन है, एक वेगनेस है कि भाई कहां जाना है समझ ही नहीं आ रहा। कंप्लीट व्हाइट पहनना है, कंप्लीट ब्लू पहनना है, कंप्लीट ब्लैक पहनना है, कि इन तीनों का मिक्सचर पहनना है। अब आप क्या कह रहे हो, आपने कहा इसका ना अपने को इंटेंशन समझना पड़ेगा, इसका इंटरप्रिटेशन समझना पड़ेगा कि पर्पस क्या था इसको लिखने का। अब आप लोग पर्पस नहीं समझ पा रहे, तो हम लोगों ने interpretation of statutes में आपको समझाई बात कि भाई जब कभी भी और लग जाए ना, इसका मतलब होता है या तो कंप्लीट व्हाइट पहन के आना, या तो कंप्लीट ब्लू पहन के आना, या तो कंप्लीट ब्लैक पहन के आना। कहीं पे भी इसमें दो चीजें साथ में लिखने के लिए नहीं कहा गया था। जब और लगाना तो आपका इंटरप्रिटेशन क्या आया, आइदर दिस और दिस और this. Now this is an interpretation जो आपने किया। नेक्स्ट, मैंने कहा क्लास आते आते अपने टीचर के लिए गोल्ड ज्वेलरी एंड डायमंड्स लाए जा सकते हैं, गोल्ड ज्वेलरी एंड डायमंड्स लाए जा सकते हैं। अब आपने क्या बोला सर, इसने एंड लगाया है, मतलब यहां भी जा सकता हूं वहां भी जा सकता हूं, लाए जा सकते हैं गोल्ड ज्वेलरी भी एंड डायमंड्स भी, या दोनों भी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप एंड में गए और और में गए तो फर्क क्या पड़ रहा है? आपने कहा सर नया इंटरप्रिटेशन आ रहा है, और में अपने पास ऑप्शन था ये या फिर ये, पर जब ये एंड लग गया ना, ये दोनों ही चीजें करनी पड़ रही है हमको, गोल्ड एंड डायमंड्स लाने पड़ रहे हैं, मतलब इसका कुछ नया इंटरप्रिटेशन आ रहा है। मतलब आप कह रहे हो कि एक छोटा सा वर्ड और और एंड का इंटरप्रिटेशन बदल देता है। interpretation of statutes यही बीच में आता है, जहां पे कभी भी आपको लेजिस्लेचर की बात में कोई वेगनेस लगती है, कोई कंफ्यूजन क्रिएट होता हुआ दिखता है, उस कंफ्यूजन को, उस कंफ्यूजन को हटाने के लिए हम उस स्टैट्यूट को क्या करते हैं, इंटरप्रेट करते हैं। So far so good, no doubts. अब पहले एक बार इसे रीड करते हैं फिर आगे बढ़ेंगे आगे। अच्छा एक चीज इससे पहले बच्चे ने इस एक्ट के अंदर, सॉरी इस interpretation of statutes के अंदर आप दो टर्म्स पढ़ने वाले हो। एक अपन कहते हैं वर्ड इंटरप्रिटेशन, एक अपन कहते हैं इंटरप्रिटेशन और दूसरा आप कहते हो कंस्ट्रक्शन। लोग यूजुअली इसको सेम यूज करते हैं, लोग इसको यूजुअली सेम यूज करते हैं। इंटरप्रिटेशन भी एक है, कंस्ट्रक्शन भी एक है, पर दोस्तों ऐसे नहीं होता। Interpretation, you try to interpret the intention of the legislature. Construction, based on that intention आप कंस्ट्रक्ट करते हो कि इस सिचुएशन में एप्ट रेमेडी क्या होनी चाहिए। कंस्ट्रक्शन का मतलब होता है आप उसकी इंटेंशन इंटरप्रेट करने के बाद अपने लिए क्या सोल्यूशन बना रहे हो। तो इंटरप्रिटेशन मतलब लेजिस्लेचर की इच्छा को जानना, कंस्ट्रक्शन मतलब उस इच्छा को यहां पे लगाना। यहां पे एकदम ठीक है। ये छोटा सा हेडलाइन डिफरेंस होता है इंटरप्रिटेशन और कंस्ट्रक्शन के बीच में। A statute has been defined as the written will of the legislature. The first line of a chapter. Statute का मतलब क्या होता है? एक लेजिस्लेचर की इच्छा। यहाँ पे लिख दिया that cell phones are not allowed. I am the legislature. ये मेरी लिखित इच्छा है कि आप लोग यहाँ पे सेल फोन्स यूज नहीं करोगे। It denotes the act enacted by the legislature. In simple terms, a written law passed by a legislative body, that is parliament or state assemblies, though the Constitution of India does not use the term statute, but it uses the term law. As per Article 13, uh, subsection 3, clause A of the Constitution, law includes any ordinance, order, bylaws, <coughs> sorry, rule, regulation, notification, customs or usage made by the legislature. Statutes are commonly divided into following classes. अच्छा बच्चे, ये इंपॉर्टेंट नहीं है जो नीचे आप पढ़ रहे हो। कुछ लॉज होते हैं जो अमेंडिंग लॉज की तरह आते हैं, मतलब कंपनीज एक्ट 1956, कंपनीज एक्ट 2013, 2013 में आप बोलते हो 2017 अमेंडमेंट भी आए, ये अमेंडिंग लॉज है। कुछ लॉज कोडिफाइंग लॉज होते हैं, this act has been there to be codified the procedure regarding the criminal cases. कुछ कोडिफिकेशन होता है, कुछ अमेंडमेंट होता है, कुछ प्रोहिबिटिव लॉज होते हैं जो आपको रोकने के लिए आते हैं, कुछ परमिसिबल लॉज होते हैं जो आपको परमिट करने के लिए आते हैं। तो ये बोल रहे हैं स्टेट्यूट्स को ना हमने इन फॉलोइंग क्लासेस में बांट दिया किस किस तरीके होते हैं। सिर्फ ये जो black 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 है ना उसको पकड़ते चलना। It can be codifying, that is the codify the unwritten law. तो अगर कोई अनरिटन लॉ था, अगर उसको आप आज कोडिफाई करना चाहते हो, all of the laws over the time have been codified. हम लोगों ने अपने सामने कोडिफाइड ही लाए ना लॉज, जिसके अंदर सेक्शन आपने क्या किया उसको कोडिफाई कर दिया। Second, declaratory laws, when they do not profess to make any alteration in the existing law but merely declare or explain what it is, bracket customs को कन्वर्ट करके जब आप लोग उन्हीं को आपकी प्रैक्टिस में डिक्लेयर कर देते हो, these becomes declaratory laws. समझा क्या? डिक्लेरेटरी लॉज का मतलब हम आपके लिए कुछ नया नहीं लाए, ये आपकी प्रैक्टिस थी, हमने सिर्फ उसको क्या कर दिया, लॉ बना के डिक्लेयर कर दिया। थर्ड, रेमेडियल लॉज, जो आपको रेमेडी प्रोवाइड करे आपके कुछ गलत हो, when they alter the common law or the judge made, that is non-statutory law.
इस एक रेमेडियल लॉज का मतलब क्या होता है? जो जज बनाता है, जो कॉमन लॉ है उसके अगेंस्ट जाके आपको क्या जज ने कोई रेमेडी प्रोवाइड करी तो प्रेसिडेंट बना देता है। जैसे ही बन गया प्रेसिडेंट, ये आपके लिए क्या बन गए? Remedial laws. Next up, amending laws, Companies Act 2017, consolidating. आप देख लो, this act has been consolidated, बोलते हैं ना, this this act has been enacted to consolidate the matters relating to this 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 into one act. तो इमूवेबल प्रॉपर्टी के लिए कोई भी चीज देखनी है तो कंसोलिडेटेड एक्ट कौन सा है? Transfer of property act. Criminal cases के लिए देखनी है तो आईपीसी या फिर सीआरपीसी। सिविल केसेस के लिए देखनी है CPC. They have been consolidated when they consolidate several, several previous statutes relating to the same subject matter with or without alteration of substance. Enabling, जो कोई रेस्ट्रिक्शन को हटाए। अभी आप लोगों ने एलजीबीटी कम्युनिटी अलाउ कर दी, it's an enabling, uh, enabling act. Disabling or restraining, when they restrain the alienation of property. And last, penal provision जैसे IPC, when they impose a penalty or forfeiture. अब ये ना अलग अलग तरीके के आपके सामने स्टेट्यूट्स दिए गए हैं जिन लोगों को आपने समझना है। जो कहता है कि कुछ ऑर्डर्स होते हैं जो आप बोलते हो कि रेमेडियल होते हैं, कुछ बोलते हैं अपन अमेंडिंग होते हैं, कुछ रेस्ट्रिक्टिव, कुछ परमिसिव। इन सब के अंदर कभी कभार ऐसी चीजें आ सकती है जिसको अपने को क्या करना है, इंटरप्रेट करना है। इसीलिए नेक्स्ट लाइन है मीनिंग ऑफ इंटरप्रिटेशन। जब आप कहते हो meaning of interpretation, interpretation is the process of establishing the true meaning of the words of law. It is through interpretation that the court applies the intention of legislature. हमने ना लेजिस्लेचर की भावना समझनी है, जिस टाइम लेजिस्लेचर ने काम स्टार्ट किया था ना, हमने उसकी इंटेंशन समझनी है। Rule of interpretation is not required if the words of law have a plain and straightforward meaning. I give you an example. Wednesday को कंप्लीट ब्लू पहनना है, it's straight, it's direct, there is no other interpretation required. Interpretation कब आता है? जब कंफ्यूजन हो। हमने क्या बोला, कोर्ट जब इंटरप्रेट करेगा ना उसको अपना दिमाग नहीं लगाना। हमने कोर्ट में जज को क्यों बिठाया है? हमने कोर्ट में जज को इसलिए बिठाया है कि वो इंटरप्रेट करे। एक सेक्शन के अंदर जो दिया गया है, ये सेक्शन के अंदर जो दिया गया वो जिसने लिखा था वो तब क्या सोच रहा था, क्या एरर सही करना चाह रहा था। तो आपको इंटरप्रिटेशन का एक मास्टर स्ट्रोक बताता हूं जो आपने जीवन में याद रखना हमेशा। ये क्या कहता है, सबसे पहले समझो आज जो सेक्शन आपके सामने आया है, हमेशा इस सेक्शन को इंटरप्रेट करने के लिए इससे पुराने सेक्शन में जाओ, इससे पहले क्या हुआ करता था, फिर वहां पे समझो वहां का मिस्चिफ क्या था, मतलब वहां प्रॉब्लम क्या थी, और फिर समझो इस प्रॉब्लम की भरपाई कैसे की गई, नया लॉ क्या आया। जैसे ही आपने पुराना दिक्कत, सॉरी पुराना लॉ, वहां की प्रॉब्लम समझी, आपको इसका इंटेंशन समझ में आ जाएगा। जैसे ही आपने पुराना प्रॉब्लम और वहां की इंटेंशन समझी, आपको यहां की बात समझ में आ जाएगी। सही बात है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। Section 464 of the Companies Act 2013 states illegal association. Do you remember this section?
दिख रही तुम्हारी शक्ल। Section 464 says any association in which more than 50% are there at any time without registering their, uh, without registering their business makes the association illegal. And उससे आगे काम करने के लिए आपको उसको क्या करवाना पड़ेगा? रजिस्टर करवाना पड़ेगा। Do you remember this fact? Yes we do. So section 464 आने के पहले चले जाओ, दिक्कत क्या हुई होगी? हमने कहा कि सर जाहिर सी बात है बहुत बड़ी दिक्कत थी, आप पार्टनरशिप करते हो, एग्रीमेंट की जरूरत नहीं है, कितने भी लोग चलते रहते हैं। सोल प्रोप्राइटर बिजनेस खोलते हो, कितने भी लोग अपने अंदर बिठा देते हो, चलते रहते हो। एचयूएफ को रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं है। यार कहीं तो हम लोगों ने एक स्टैट्यूटरी प्रोविजन लाना पड़ेगा ना कि इतने सारे लोग जब साथ में काम करने लग जाते हैं तो हमें डर है कि ये लोग लोगों के साथ गलत ना कर दें, इसीलिए हम लोगों ने इनको क्या करना है, कन्वर्ट करके रजिस्टर्ड फॉर्म में लेके आना है, कंपनी फॉर्म में लेके आना है, इसीलिए सेक्शन 464 आया होगा। यहां मानते हो? अब बात समझो, जैसे ये सेक्शन आया ना, एचयूएफ वाले खड़े हो गए। एचयूएफ वालों ने कहा कि भाई वो हमारे घर में जैसे ही पैदा होते हैं ना, अचानक से को पार्टनर बन जाते हैं। तो मतलब तू कह रहा है अगर हमारे घर में 50 लोग हो चुके हैं तो इक्यावनवा बच्चा नाजायज कहलाएगा, या फिर वो हमारे एचयूएफ को नाजायज कह देगा। हमने कहा आपके लिए था ही नहीं ये सेक्शन, हमने तो बाकी लोगों के लिए बोला था जिनको हम लोग बोल रहे हैं कि अबे तुम्हारी तो औलादे भी नहीं है, तुम क्यों 50 से ज्यादा में काम कर रहे हो, इसीलिए एचयूएफ को तुमने क्या कर दिया, एग्जेम्प्ट कर दिया। इंटरप्रिटेशन, अभी still in interpretation of statute, so far so good, no problem, boring तो नहीं है। Let's go ahead. Going ahead, to put it into other words, a judge should ask himself the question. ये जज का काम है, वो खुद से क्वेश्चन करेगा। क्या क्वेश्चन करेगा? If the maker of the act had themselves come across this in the texture of it, how would they have straight ended it out? तो ये लेजिस्लेचर का काम है, सॉरी ये जज का काम है कि वो जब उसके सामने कोई मुद्दा है तो वो ये सोचेगा कि मैं नहीं, जिसने ये लॉ लिखा है, अगर लकीली वो ही आ गया होता है इस सिचुएशन के सामने तो वो आज क्या जजमेंट देता। आपने उसका इंटेंशन इंटरप्रेट करना है और फिर जजमेंट देना है, खुद का इंटेंशन नहीं लगाना है। इसीलिए आप लोग बोलते हो कि लॉ में आपके जज के सामने वो जो जस्टिस की साइड होती है अपन उसकी आईज क्लोज रखते हैं। हम कहते हैं you don't have to be biased, you don't have to think about anyone. आपने सिर्फ ये सोचना है कि आपके सामने जो लॉ था, ये लॉ आने का रीजन क्या था, किसने ये लॉ लिखा था, उसका पर्पस क्या था। एक सेकेंड सर, what if जो इंटेंशन तब बनाया गया था उस इंटेंशन को आज फुलफिल नहीं किया जा सकता, उस लॉ को बदल देंगे, पर जब तक ना होना तब तक आप बिल्कुल अगेंस्ट नहीं जा सकते। सर what if उस बंदे ने इस चीज के ऊपर कुछ बोला ही नहीं था, या फिर जो मैटर आज हमारे सामने आया उसका एक्ट में कहीं लिखा ही नहीं है, कॉमन लॉ तो है, नेचुरल जस्टिस तो है, लगा और एक रेमेडियल लॉ क्रिएट कर, मतलब एक प्रेसिडेंट सेट कर दे लोगों के लिए, क्योंकि इसके लिए लेजिस्लेचर ने कुछ नहीं बोला था, तू दे उसका इलाज। यहां भी श्योर, पर तू ये इलाज कैसे देगा? सोच कि तू वहां खड़ा है जब ये लेजिस्लेचर लिख रहा था और उससे किसी ने पूछा होता कि सर इस टाइम पे आप क्या करोगे, जो वो उस टाइम करता वैसा तू इंटरप्रेट कर और उस चीज का आंसर कर। Are we sure enough? Simple है।
He must then do as they would have done. A judge must not alter the material of what it is woven. जो चीज तुम्हारे सामने बनी है, तुम स्वेटर को उधेड़ के कच्छा नहीं बना सकते। But he can add, he can and should iron out the creases. पर अगर ऑलरेडी स्वेटर था जिसमें थोड़े बहुत क्रीजेस थे, हल्का फटा हुआ था, उसको करेक्ट कर सकता है क्या? कर सकता है, पर बदल के कुछ और नहीं बना सकते। Are we sure enough यहां तक? So what we are trying to say कि आप इंटरप्रेट करो, इंटरप्रेट में कहीं फटा वटा हुआ है ना, तो आप ऐसा कर दो कि आप उसे सही कर दो, पर ऐसा नहीं कि तुमने उसका रंग ही बदल दिया और उसका ढंग ही बदल दिया। ठीक एकदम। अब देखिए पीछे एक diagram, the intention of the legislature is on the left side, we are confused. The जज what he has to do is convert it in a very straight streamlined manner. Sure enough, let's go ahead. Now need for interpretation of और नीड फॉर कंस्ट्रक्शन। अच्छा, ये चारों पॉइंट आपके लिए बहुत टाइम पास है, देखिएगा कैसे कैसे। First, the enacted laws are drafted by legal experts, but they are expressed in language, and no language is so perfect as to leave no ambiguities. हर चीज के अंदर कुछ ना कुछ कंफ्यूजन आता है। मैंने आज अभी जस्ट आपके नेक्स्ट lecture के पहले आपके सर को मैसेज किया कि सर आज थोड़ा सा lecture लेट स्टार्ट हुआ, इसलिए आप 15 20 25 मिनट देर से आइएगा। There is huge ambiguity in the last line. 15 20 25 minute में आइएगा, 15 के 20 के 25, पहला। सेकंड, lecture तेरा लेट हुआ, मैं क्यों लेट हूं? First point, do you get the point? So what is happening over here? We said आपने इंटरप्रेट करना है कि सर आप लेजिस्लेचर की इंटेंशन समझो, तो then that time अगर आपको lecture की जरूरत है तो मैंने भी अपना टाइम थोड़ा सा एडजस्ट करना है। अगर आज मैं आपको बोल रहा हूं कि आप मेरे लिए एडजस्ट करो, तो मेरा इंटेंशन बड़ा क्लियर है कि नेक्स्ट टाइम कभी आपको जरूरत होगी तो कभी तू इंफॉर्मेशन ले ले, कभी हम इंफॉर्मेशन, कभी आप टाइम दे दो, कभी हम टाइम दे देंगे। Going ahead, so first thing, there should be some kind of ambiguity अगर इंटरप्रिटेशन की बात लानी है। Second, a statute is an edict of the legislature, the intention of the legislature to be gathered not only from the language but also from the surrounding circumstances that prevailed at the time when the particular law was enacted. बात समझना इधर, आप लोगों के सामने डिमोनेटाइजेशन लाया गया। So there was a time जब हमारे सामने डिमोनेटाइजेशन एकदम थोप दिया गया। यार क्या क्या कहानियां आई थी डिमोनेटाइजेशन के लिए। एक बंदा बोलता है डिमोनेटाइजेशन क्यों कर रहे हैं भाई, उस टाइम एक टेररिस्ट वालों का एक बहुत बड़ा ऑर्डर इंडिया में पास हो गया था, वो पैसे लेके आ रहे थे यहाँ पे। नरेंद्र मोदी जी को पता पड़ गया, उन्होंने रात को ही नोट बदल दिया। हमने कहा वाह, एक दिन में नोट बन गए तुम्हारे पिंक कलर के, ठीक है, ये एक हटा दो। सेकंड, किसी ने बोला कि भाई ब्लैक मनी कर्ब करने के लिए बनाया है।
ठीक है चल ब्लैक मनी कब करने के बनाया। कोई बोलता है कि भाई हमें नोट के अंदर चिप लगा दिए ताकि आगे ब्लैक मनी ना क्रिएट कर पाए, इसने बनाया। भाई तुम जो बोले, हमने गांधी को कितना उल्टा किया था नोट के अंदर चिप ढूँढने के लिए, सबने नोट के अंदर कोशिश की होगी। एक अफवाह तो यहां तक आई थी तुम्हारे पास चलते चलते कि बाद में सैटेलाइट से कंट्रोल करके आपको बताएंगे कहां कहां पे नोट पड़े हुए हैं ताकि हम चेक कर पाए। इंसान घबरा गए एटीएम जाने से कि भाई पैसे निकालने की नहीं निकालने समझ में नहीं आ रहा। तो आपके सामने एक अलग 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 सिचुएशंस आई। हमने क्या बोला, हमको एक चीज दो, तुमको इंटरप्रिटेशन चाहिए था कि डीमोनेटाइजेशन का रीजन क्या है। To which further the RBI notified कि भाई डीमोनेटाइजेशन का सिंपल लॉजिक था कि हमको ब्लैक मनी को कर्ब करना था, करेंसी के अंदर हमारी इकोनॉमी को पुश करने के लिए व्हाइट मनी इंजेक्ट करवाना था, that is the more legal tenor हमको इंजेक्ट करवाना था, which we failed because 99% of the currency has been gone back to the black side only. इसका मतलब क्या हुआ, आरबीआई ने आपके सामने इंटेंशन क्लियर किया, we were into some kind of doubt but that interpretation was made clear by the Reserve Bank of India. So दो चीजें, अब पहली बात समझना, पहला एक कंफ्यूजन होना चाहिए, दूसरा आप लोगों के सामने आपने एक चीज समझनी है, जब आप कभी भी कोई लॉ देखते हो ना तो आप उसकी सराउंडिंग सर्कमस्टेंसेस भी देखते हो कि क्यों वो लॉ आया होगा, तभी आप उसको इंटरप्रेट कर पाओगे। Third, if any provision of the statute is open to two interpretations, the court has to choose that the interpretation which represents the two in, true intention of the legislature. अगर कभी कभार आप लोगों को एक लॉ के दो इंटरप्रिटेशंस दिख रहे हैं तो आप लोगों ने उसको ऐसे इंटरप्रेट करना है जो ज्यादा फेवरेबल आउटकम दे जो लेजिस्लेचर सोच रहा था। एग्जांपल देता हूं एक, as per the Companies Act 2013, at the time of application in an IPO, you need to give 5% of the application money. Do you know this point? Yes, we all know. 5% application देना होता है. But the Securities Exchange Board of India says 25% देना होता है. There has been the same issue decided by two other other people. One saying 25% is a good option and the other says 5%. हमने इसका constructive एक बंदा लाया, हमने इसका हार्मोनियस कंस्ट्रक्शन लाया, हमने कहा 25% लो। अगर तुम एप्लीकेशन पे 25% लोगे तो कंपनी लॉ की भी इज्जत रह गई, क्योंकि कंपनी लॉ ने क्या बोला था, कम से कम 5% लो, ऐसा तो नहीं बोला था ज्यादा से ज्यादा। तो हमने क्या बोला, अगर कभी भी आपके सामने दो चीजें आ जाती हैं तो क्या करो, मोस्ट फेवरेबल, जज का काम क्या है, मोस्ट फेवरेबल चीज को ऑप्ट आउट करेगा ताकि दूसरे इंटेंशंस भी कवर हो जाए और मैक्सिमम बेनिफिट हमको मिल पाए। अगर मैंने यहां पे कंपनी लॉ को अपहेल्ड किया होता और खाली 5% बोला होता, अगर कंपनी लॉ अपहेल्ड किया होता और खाली 5% एप्लीकेशन मनी बोला होता, सेबी का बनाया हुआ रूल गया था तेल लेने। पर इसी जगह अगर अपन ने सेबी की बात मान के 25% एप्लीकेशन मनी मंगाया तो क्या 5% वाला भी रह गया, 25% वाला भी रह गया। तो तीसरी चीज, अगर एक प्रोविजन के एक इंटरप्रिटेशन आ रहे हैं जो दो इंटरप्रिटेशन है, तो जो ज्यादा फेवरेबल है उसको फॉलो करो ताकि दूसरा ऑटोमेटिकली फॉलो हो। Last, is not within human powers to foresee the manifold set of facts which may arise in the future, and even if it were so, it is not possible to provide for them in terms free from all ambiguity. ये मेरा एग्जांपल देखिए, cell phones are prohibited in the class.
बड़ा क्लियर है, मैं जितना सोच पाया मैंने मेरी सोच के हिसाब से सेलफोन्स को प्रोहिबिट कर दिया है। मैंने इससे ज्यादा आपसे कुछ मांगा नहीं मांगा। मैंने बोला सेलफोन्स नहीं होने चाहिए, तुम लेके आ रहे हो वॉकी टॉकी, यहां से बातें कर रहे हो बगल की लड़कियों से, ठीक है। आपने एक बात समझनी है, अब यहां पे जब मैंने लाइन पढ़ी तो मैं फोर्स ही नहीं कर पाया, मैं फोर्स ही नहीं कर पाया कि तुम वॉकी टॉकी भी लेके आओगे। पर क्या मेरा इंटेंशन ये था कि क्लास के अंदर जब आप बैठ रहे हो तो आपने कोई कम्युनिकेशन नहीं करना, क्लास के अंदर जब आप बैठ रहे हो तो आपने सिर्फ मेरी तरफ देखना था, मेरी बात समझनी है। ये जो फोर्थ पॉइंट है ना वो आपके सामने क्या क्रिएट कर रहा है इंटरप्रिटेशन के अंदर, कि कभी कभार जब लेजिस्लेचर कुछ लिख रहा होता है वो इतना फोर्स ही नहीं कर सकता कि तुम कितने होशियार हो। ऐसे केस के अंदर जज का काम क्या है, इंटरप्रेट करना कि भाई लेजिस्लेचर का इंटेंशन क्या था और उस हिसाब से रेमेडी प्रोवाइड करना। So in my this case जब सेलफोन्स वर प्रोहिबिटेड और स्टिल आप क्लास के अंदर वॉकी टॉकी लेके आए, आपको पनिश करूंगा कि नहीं? आपने कहा पनिश करोगे, क्यों करोगे? क्योंकि इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टेट्यूट कहता है कि सेलफोन से दिक्कत नहीं थी, प्रॉब्लम किस चीज से थी? आपके डिस्ट्रैक्शन से। Are we sure enough? ठीक है, यहां पर रुक जाऊं क्या? यहां तक सो फार सो गुड। आपका आज के lecture में बैठने के लिए धन्यवाद। कल मिलते हैं। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।